हाय गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताऊंगी कि आप बहुत ही ज़्यादा सिंपल वे में chicken curry किस तरीके से बना सकते हो आपके घर पे। इस chicken curry में ना ही मैं कोई दही का यूज़ करने वाली हूँ, ना ही मैं कोई मसाला यूज़ करने वाली हूँ जो कि आपको बाय करके लाना है। घर के मसालों से बहुत ही सिंपल और बहुत ही ज़्यादा यमी वाला आप chicken curry किस तरीके से बना सकते हो, उसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब होता है। तो वीडियो को बिना लेट किए अब मैं इस वीडियो को स्टार्ट करती हूँ। सो, यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी chicken लिया है और ये लेग पीस इसके अंदर थोड़ा ज़्यादा है और आपको साइज़ जो भी चाहिए आप उस साइज़ में इसको कट करवा लें। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने खड़े मसाले लिए तो यहाँ पर जीरा है, काली मिर्च है, फूल है, जावित्री एंड कुछ इस तरीके से मसाले और ये लहसुन अदरक का पेस्ट, हरी मिर्ची और धनिया और प्याज। सबसे पहले आपको मसाला यहाँ पर तैयार कर लेना, मतलब जो भी मसाला डालना है। तो यहाँ पर आधा चम्मच हल्दी पाउडर, डेढ़ चम्मच के आसपास धनिया पाउडर, आधा चम्मच के आसपास आपको गरम मसाला लेना है एंड दो चम्मच के आसपास लाल मिर्च पाउडर। तो ये जो पाउडर है ये मैंने जस्ट घर में अभी ग्राइंड की, इसलिए प्रॉपरली ग्राइंड नहीं हुआ है, बट it's okay, इसका कलर बहुत ही अच्छा आता है। आपको ये मसाले को अच्छी तरीके से बस मिक्स कर लेना है। और अब हम नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट स्टेप की बात करूँ तो ये है मस्टर्ड ऑयल। तो आप नॉर्मल कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो और यहाँ पर ये बहुत ज़्यादा ऑयल नहीं है, बेसिकली इतना ऑयल लगेगा ही। इसको आप गर्म होने देना है। गर्म ये जैसी हो जाए गैस का फ्लेम मीडियम पे रखिए, तुरंत आपको सब खड़े मसाले डाल देना। आप तेज़ पत्ता भी डाल सकते हो उसी टाइम पे। एंड ये है प्याज, तो प्याज को डाल के आपको गैस की फ्लेम को मीडियम करके इसको लगातार भूनते रहना है और आपको बीच बीच में चलाते रहना है। इस बात का ध्यान रखना है कि आपको उसको जलाना बिल्कुल नहीं है। प्याज है तो आपको थोड़ा ज़्यादा ध्यान देना होगा। और अभी आपको उसको बस थोड़ी देर के लिए फ्राई होने देना है। जब ये इतना फ्राई हो जाए तो आपको उसको अगेन एक बार बस चला लेना है एंड then उसके बाद आपको यहाँ पर जो लहसुन और अदरक का पेस्ट है वो डाल देना है। और वो डालने के बाद यहाँ पर जो हरी मिर्च है ना, तो बेसिकली यहाँ पे मैं हरी मिर्च का यूज़ कर रही हूँ जो कि छः से सात है। इसको बीच में से मैंने इस तरीके से चीरा मार ली, इस तरीके से वो डाल के आपको अगेन इसको अच्छी तरीके से बस मिक्स कर लेना है। अगेन आपको इसको अच्छी तरीके से अभी गोल्डन ब्राउन होने तक का फ्राई कर लेना है। आप चाहो तो आप ग्रीन हरी मिर्च की को पीस कर भी ले सकते हो। एंड फाइनली जब ये कुछ इस तरीके से गोल्डन ब्राउन हो जाए, मतलब इतना हो जाए ना, तब अब आप समझिए कि ये प्रॉपर अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। और अभी आपको इसको chicken का पीस सब इसके अंदर डाल देना है। और डालने के बाद अभी आपको इसको बस अच्छी तरीके से एक बार मिक्स कर लेना है। और मिक्स जैसी हो जाए तो अभी आपको इसके अंदर थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल देना है, जिससे इसका कलर बहुत ही अच्छी तरीके से आ जाएगा। ज़्यादा नहीं, थोड़ा सी हल्दी पाउडर। और अभी आपको अच्छे तरीके से फ्राई कर लेना है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। आप जितने अच्छे तरीके से इसको भूनते हो chicken को, वो उतना ज़्यादा अच्छा बनता है। तो अभी आपको इसको फ्राई कर लेना है।
थोड़ी देर बाद आपको अगेन इसको चलाते रहना है। आपको यहाँ पर ढकने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, आपको नहीं ढकना है इसको। एंड now अब आपको अगेन इसको इस तरीके से चला लेना है। अगेन आपको थोड़ी देर के लिए भून लेना है। आप चाहो तो आप कुकर में भी सेम इसको बना सकते हो, कोई इश्यू नहीं है। एंड कुछ देर बाद आप देख सकते हो इसका जो ऑयल है बहुत ही अच्छी तरीके से रिलीज़ हो गया है। एंड now अभी आपको क्या करना है, आप डिफरेंस देखिए कि पहले किस तरीके से दिख रहा था, भुनने के बाद ये कितने अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। एंड अब आपको क्या करना है, बस ये फ्राई हो गया है फाइनली। एंड अभी एक मिनट आपको गैस के फ्लेम को ऐसे ही रहने देना है। जस्ट एक मिनट बाद अभी आपको इसको एक बार अच्छी तरीके से चला लेना है। और देन आफ्टर आप ऑयल देखिए कितने अच्छी तरीके से ये रिलीज़ हो गया है। एंड अभी आपको यहाँ पर फाइनली मसाला डाल देना। जो भी मसाले को हमने मिक्स करके रखे थे वही वाला मसाला आपको यहाँ पर डाल देना है और आपको उसको अच्छी तरीके से अभी चला लेना है। और जो नमक की बात करूँ तो नमक भी अभी आपको बेसिकली यहाँ पर डालना है। तो सबसे पहले आप इसको बस अच्छी तरीके से चला लीजिए। गैस का फ्लेम आप मीडियम पे रखिए या फिर मीडियम टू हाई पे भी थोड़ा सा रख सकते हो। एंड यहाँ पर आपको थोड़ा पानी डाल देना। तो पानी मैं बहुत ज़्यादा नहीं डाल रही हूँ, एक कटोरी के आसपास कुछ आपको पानी डाल देना है। ओके, और आपको अगेन इसको अच्छी तरीके से चला लेना है। एंड नमक की बात करूँ तो ये यहाँ पर नमक आपको जो भी आपका टेस्ट है वो हिसाब से आप यहाँ पर नमक कम ज़्यादा थोड़ा ले सकते हो। तो मैं बेसिकली मेरे हाथ से मैं नमक मेरे हिसाब से डाल दे रही हूँ, टेस्ट के हिसाब से। आप नमक डालकर अगेन आपको उसको बस मिक्स कर लेना है अच्छी तरीके से। एंड देन अभी आपको उसको ढक ढक कर भूनना है। स्टार्टिंग में हमने इसको बिल्कुल भी नहीं ढका था, बट अभी आपको इसको अच्छी तरीके से ढकना है। गैस का फ्लेम मीडियम पे होगा और अभी आपको उसको ढककर अच्छी तरीके से भूनना है। थोड़ी देर बाद आपको अगेन इसको एक बार देख लेना है। एंड नाउ आप देख सकते हो ये पूरा अच्छे तरीके से अभी भी फ्राई नहीं हुआ है, लेकिन आपको बीच बीच में इसको चलाते रहना है इस तरीके से। एंड नाउ ये कुछ इस तरीके से देख सकते हो chicken कितने अच्छी तरीके से फ्राई होता हुआ दिख रहा है। एंड अगेन अभी आपको इसको ढक देना है, तो अगेन मैं इसको ढक दूंगी और अच्छी तरीके से अगेन इसको फ्राई होने देना है। थोड़ी देर बाद आप देख सकते हो ये फ्राई ऑलमोस्ट हो गया है। इसका जो ऑयल है आप ध्यान से देखिए कितने अच्छी तरी-, तरीके से रिलीज़ हुआ है। लेकिन आप अगर ध्यान दोगे तो ये जो इसके अंदर अभी भी पानी है थोड़ा सा, तो ये पानी को जस्ट थोड़ा ख़त्म करने तक का लास्ट में आपको थोड़ा और भुनना है। मैं आपको इतने अच्छी तरीके से इसलिए दिखा रही हूँ बिकॉज़ हम इसके अंदर कुछ ज़्यादा यूज़ नहीं करते, लेकिन ये जो भुनने का प्रोसेस है ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है।
एंड नाउ थोड़ी देर बाद देखिए अब जाके इसका ऑयल अच्छी तरीके से रिलीज़ हो गया है और ये अच्छी तरीके से फ्राई हो गया है। तो अभी यहाँ पर पानी डालने की बात आती है, तो पानी आप उतना डालें जितना आपको जो हिसाब से इसको बनाना है। ज़्यादा ग्रेवी आपको रखना है तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा डालें, थोड़ा कम रखना है तो कम। अगर आपको रोटी के साथ में या नान के साथ में खाना है तो आप पानी थोड़ा कम ही डालिए, ठीक है। चावल के साथ खाना है तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए। एंड नाउ अभी इसको ढक कर अभी आपको क्या करना है, इसको पाँच मिनट के लिए या फिर पाँच से सात मिनट के लिए मैं इसको हाई फ्लेम पे इसको बस अभी पका लेती हूँ, ज़्यादा अभी कुछ भी नहीं करना है। एंड अभी मैं इसको ढक देती हूँ अच्छी तरीके से इस प्लेट से। बस पाँच मिनट या छः मिनट हो जाए तो अब आप देख सकते हो अच्छी तरीके से ये उबल रहा है और ये तैयार हो ही गया है। तो लास्ट में हमको यहाँ पर धनिया की पत्ती डाल देनी है, जिससे इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है। एंड गैस का फ्लेम अभी मैं बंद भी कर दी हूँ और अभी बस इसको मैं मिक्स कर लेती हूँ और उसके बाद मैं आपको इसकी प्लेटिंग करके दिखा देती हूँ। फाइनली अभी आप देख सकते हो हमारा जो chicken है डिलीशियस वाला chicken curry हमने रेडी कर लिया है। ये बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। और आप इसको नान के साथ खा सकते हो, रोटी के साथ खा सकते हो, चावल की रोटी भी आप बनाकर खा सकते हो, बहुत ही ज़्यादा यम्मी लगता है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगा। सिंपल सा chicken curry है लेकिन बहुत अच्छा बनता है। तो वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइए और ऐसी वीडियोस के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।